Hey everyone, this is Madhu और आज हम लोग आगे का अपना वोकैब कंटिन्यू करने वाले हैं। तो देखिए, कल के वीडियो में हम लोगों ने 400 तक वोकैब कंप्लीट कर लिया था, 1 से लेकर के 400 तक हो गया है। तो अगर आप 400 कर चुके हैं तो आप इसको एक बार रिवाइज़ भी कर लीजिएगा, क्योंकि revision is most important. Okay, तो आज हम लोग 401 से करने वाले हैं, 401 से 430 तक करने वाले हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, आज का हमारा फर्स्ट वोकैब है। तो यहाँ पे फर्स्ट वोकैब है इम्प्यूनिटी, ठीक है। इसका मतलब होता है दंड से रहित या फिर फ्रीडम फ्रॉम पनिशमेंट, ठीक है, मतलब दंड से बच जाना, दंड से रहित। तो देखिए, इसमें एक वर्ड आ रहा है इम, तो इम्पोर्टेंट को हम लोग ना शॉर्ट में लिखते हैं ना ऐसे करके, इम मतलब इम्पोर्टेंट। और यहाँ पे एक और वर्ड आ रहा है यूनिटी, यूनिटी का मतलब होता है एकता, ठीक है। तो अगर इसको देखिए इस ट्रिक से हम लोग याद करेंगे, ये तो हो गया ट्रिक, ठीक है, इम्पॉर्टेंट प्लस यूनिटी। अगर हम, अगर हम दंड से बचना चाहते हैं ना, अगर कोई भी इंसान दंड से बचना चाहता है, चाहता है कि वो हमेशा खुश रहे, हैप्पी रहे, उसके ऊपर कोई प्रॉब्लम ना आए, तो ज़रूरी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है उसके लिए कि आप यूनिटी में रहिए, ठीक है। आपका एक ग्रुप होना चाहिए, आपकी एक यूनिटी होनी चाहिए, स्ट्रेंथ होनी चाहिए कि आपके पास कोई प्रॉब्लम हो तो आप उनसे शेयर कर पाओ, ठीक है। तो बहुत, अगर आपको दंड से रहित रहना है, दंड से बचना है, तो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है कि आप यूनिटी में रहें, ठीक है। ऐसे एक स्टोरी भी थी कि एक जंगल में ना तीन चार कुछ भैंस होती हैं, तो एक शेर होता है, उनको खाना चाहता है, लेकिन वो हमेशा यूनिटी में रहती हैं तो वो नहीं खा पाता। लेकिन बाद में वो क्या करता है, वो अपने मतलब कोई उसके शेर का मंत्री होता है, मतलब कोई गीदड़ विदड़ होता है, उसको बुला करके वो उन चारों में फूट डलवा देता है, लड़ाई करवा देता है। फिर जब वो अलग अलग हो जाते हैं ना, तो वो शेर एक एक करके एक एक करके सबको खा जाता है, ठीक है। इस टाइप से एक स्टोरी भी है। तो अगर आपको दंड से बचना है तो क्या करना है, आपको यूनिटी में रहना आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, उसके बाद देखिए हमारा नेक्स्ट मीनिंग है यहाँ पे इनकैरिनेट, ठीक है। इसका मतलब होता है मानव रूप में या फिर इन ह्यूमन फ्रॉम, ठीक है। अब फॉर्म, अब देखो इसको हम लोग कैसे याद करें। यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है, देखिए इन, इस, इन एक वर्ड आ रहा है इन, तो इनको हम लोग इस से रिलेट कर लेंगे, ठीक है। इस और यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है कारण, ठीक है, तो कारण को हम लोग कारण से रिलेट कर लेंगे, कारण मतलब रीज़न वाला कारण, ठीक है, इस कारण से। अब देखिए इसको हम लोग एक स्टोरी से रिलेट कर लेंगे, करेंगे कि रामायण देखी होगी ना आप लोगों ने सबने, तो उसमें क्या होता है, उसमें रावण होता है जो कि बहुत बड़ा सा राक्षस होता है, वो क्या करता है, वो बहुत लोगों को बहुत परेशान करता है, ठीक है, लोगों को बहुत परेशान करता है और उनके साथ बहुत ही हिंसा करता है, ठीक है, मारपीट करता है, सबको जो है सबको मरवा देता है, ठीक है। इस टाइप से वो बहुत ज़्यादा लोगों को परेशान करता है। इस कारण से जो भगवान विष्णु थे उनको मानव रूप में धरती पर अवतार लेना पड़ा, ठीक है। तो इसको हम ऐसे याद कर लेंगे, इनकैर्नेट मतलब इस कारण से भगवान विष्णु को मानव के रूप में धरती पर आना पड़ा, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं। उसके बाद देखिए, बाद देखिए हमारा अगला मीनिंग है इनसीसेंट, ठीक है। इसका मतलब होता है लगातार या फिर नेवर स्टॉपिंग, ओके। तो अब देखिए इसको हम लोग कैसे याद करेंगे इसको ट्रिक से। तो यहाँ पे एक वर्ड आया इन, ठीक है, तो इसको हम लोग इन से रिलेट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद है सेशन, देखिए इन और यहाँ पे जो शीशन है आ रहा है इसको हम लोग सेशन से रिलेट कर लेंगे। सेशन मतलब होता है जो आपका पाठ्यक्रम होता है ना, सत्र होता है दो हज़ार सत्रह सत अठारह उन्नीस बीस ऐसे करके जो सत्र चलता है ना, वो उसको हम सेशन बोलेंगे। तो यहाँ पे इन सेशन, अगर क्या है, अगर आपको सफलता चाहिए तो इन सेशन मतलब पूरे सेशन में आपको क्या करना पड़ेगा, लगातार रूप से मेहनत करनी पड़ेगी, लगातार क्या करना पड़ेगा, पढ़ाई करनी पड़ेगी, ठीक है। तो इन सेशन मतलब लगातार, ओके। तो यहाँ पे क्या हो गया, इंसीशेंट का मतलब हो जाएगा लगातार, ठीक है। इसको ऐसे रिलेट करके हम लोग आराम से याद कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला हमारा मीनिंग है इंसीशन, तो या इसका मतलब होता है चीरा लगाना, ठीक है। अब इसमें देखिए एक वर्ड आ रहा है इन, और उसके बाद जो सेकंड वर्ड इसमें आ रहा है यहाँ पे सीजन, तो इसको हम लोग सीजर से रिलेट कर देंगे, ठीक है, सीजर। उसके बाद देखिए ये वाला जो अगला वाला था इसको हमने इन सीजर से रिलेट कर दिया, ठीक है। इन सीजर्स, सीजर्स होता है, सीजर नहीं होता है, इन सीजर्स, तो सीजर्स मतलब क्या होता है, कैंची होता है, ठीक है। तो अगर हमें कहीं भी क्या करना है, चीरा लगाना है तो हमें किसकी जरूरत पड़ेगी, कैंची की जरूरत पड़ेगी, ठीक है, सीजर्स की जरूरत पड़ेगी। तो इन सीजन मतलब इन सीजर, इन सीजन मतलब हो जाएगा चीरा लगाने के लिए किसकी जरूरत पड़ेगी, सीजर्स की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो ऐसे करके हम लोग इसे रिलेट करके याद कर लेंगे। उसके बाद देखिए हमारा अगला मीनिंग है यहाँ पे इनकॉन्ग्रियस, ठीक है। इसका मतलब होता है बेमेल या फिर unusual, different, different from others, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एक वर्ड आ रहा है, एक तो हो गया इन, ठीक है, एक हो गया कांग्रेस। तो कांग्रेस, इसको हम ये वाले कांग्रेस से याद कर लेंगे, कांग्रेस पार्टी ना, जैसे कि ये देखिए कांग्रेस पार्टी, ठीक है। तो अब इसको हम ऐसे याद करेंगे कि इन कांग्रेस, जो कांग्रेस पार्टी उसमें कोई ना कोई ऐसा बेमेल पर्सन होगा जिसकी वजह से क्या हो रहा है, उनकी पार्टी क्या हो रही है, मतलब नीचे स्तर पे आ रही है, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे याद कर लेंगे इन कांग्रेस, कांग्रेस में कोई ना कोई कैसा होगा, बेमेल पर्सन होगा जिसके कारण क्या हो रही है, उनकी पार्टी नीचे स्तर पे आ रही है, ठीक है, उस उनकी बढ़ोतरी नहीं हो पा रही, ओके। तो इसको हम लोग ऐसे ही याद कर लेंगे। उसके बाद देखिए हमारा अगला वर्ड है यहाँ पे मीनिंग नंबर 406, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे अगला वर्ड है हमारा इनकंस्पिक्यूअस, ठीक है। तो इसका मतलब होता है जो आसानी से दिखाई ना दे, नॉट इजीली नोटिस्ड और सीन, ओके। अब देखिए इन, यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है इन, ठीक है, उसके बाद कौन एक वर्ड आ रहा है, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट कर लेंगे, इनको हम लोग इससे रिलेट कर लेंगे, इस, फिर आगे कौन, ओके, और उसके बाद एक वर्ड आ रहा है पिक, ठीक है, पिकियस। तो पिकियस को हम पिक से रिलेट कर लेंगे, पिक मतलब पिक्चर या फिर जो हम लोग फोटोग्राफ लेते हैं ना वो वाला, ठीक है। अब इसमें इस कौन पिक, ये हमारा ट्रिक बन गया। अब इसको हम एक स्टोरी से रिलेट कर लेंगे। कोई आ, जो कोई एक गर्ल है, ठीक है, वो अपनी मम्मी की पुरानी फ़ोटोज़ देख रही थी, ठीक है, तो जो पुरानी फ़ोटोज़ होती हैं उनकी क्वालिटी ज़्यादा अच्छी नहीं होती, ठीक है, तो उसको कुछ उसमें दिखाई नहीं दे रहा था, बहुत दिन से रखी हुई थी, फ़ोटो ख़राब हो गई थी, ठीक है। तो अपनी मम्मी से कहती है कि इस कोई ये कौन सी पिक है, ठीक है, वो अपनी मम्मी से क्या कहती है, ये कौन सी पिक है जिसमें कुछ आसानी से दिखाई नहीं दे रहा, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर लेंगे, इन इन ये इस जो है इस पिक में कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है, इस टाइप से हम लोग इसको याद कर लेंगे। ओके ओके, उसके बाद देखिए हम लोग चलते हैं अगले मीनिंग पे अपने। तो यहाँ पे हमारा अगला मीनिंग है इन इनकम्बेंट, ठीक है, ये देखिए इनकम्बेंट, तो इसका मतलब होता है आवश्यक या फिर necessary as a duty. Okay, अब देखिए इसको हम लोग कैसे याद कर लेंगे। यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है इनकम, तो इनकम का मतलब क्या होता है कि आपकी इनकम, आपकी आय। उसके बाद एक वर्ड आ रहा है बेंट, तो इसमें ना ट्रिक पहले से समझिए बनी है, तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट कर लेंगे, इनकम फिर बेंट, ठीक है। अब बेंट मतलब होता है रुझान या किसी चीज़ की तरफ रुझान, ठीक है, बेंट का मतलब होता है किसी चीज़ की तरफ रुझान, और इनकम मतलब होता है अपनी, आपकी जो इनकम होती है, ठीक है। तो इसमें देखिए इसको हम लोग ऐसे याद करेंगे कि आपकी, तो इसको हम लोग ऐसे याद कर लेंगे कि अगर आपको आपकी इनकम की तरफ बहुत रुझान है, ठीक है, आपको अगर आप, आपकी इनकम से लगाव है, तो आपको क्या करना होगा, आपको ईमानदारी से ड्यूटी, आ, आपको ईमानदारी से ड्यूटी करना बहुत ही आवश्यक हो जाता है, आपका ड्यूटी पे जाना बहुत आवश्यक हो जाता है, ठीक है। तो अगर आपको आपकी इनकम की तरफ ज़रा सा भी रुझान है, ज़रा सा भी लगाव है, तो आपको आपकी ड्यूटी पे जाना बहुत ज़्यादा क्या हो जाएगा, आवश्यक हो जाएगा। अगर आप जॉब पे नहीं जाएंगे तो आपकी सैलरी भी आपको सही से नहीं मिल पाएगी, ठीक है। इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर लेंगे। उसके बाद देखिए हमारा अगला वर्ड है इनकर, ठीक है, इसका मतलब होता है कुछ अप्रिय अनुभव जैसे आ, करना, जैसे कि कुछ घाटा हो जाना, ठीक है, to experience something unusually usually unpleasant, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे है इनकर, तो इसको हम लोग ऐसे याद कर लेंगे इन, ठीक है, जो कर है, कर को या तो हम कर से रिलेट कर लेंगे, कर का मतलब होता है कर्जा, या तो डायरेक्टली आप कर्ज से ही रिलेट कर लीजिए, ठीक है। तो देखिए क्या होता है कि इन कर्ज, अगर आप कर्ज में हैं, ठीक है, अगर आपने किसी से कर्जा लिया हुआ है तो क्या करना है, अगर आपने जैसे लोन ले लिया, ठीक है, आपने पच्चीस हज़ार ले लिया, जब आप उसको चुकाएंगे तो उसमें इंटरेस्ट के साथ आपको देना पड़ेगा, तो लगभग आप जब पूरा देंगे ना रुपया तो आप तीस हज़ार या बत्तीस हज़ार आपको ऐसे देना पड़ेगा, तो उसमें एक टाइप से तो आपको घाटा ही हो गया ना, आपने पच्चीस हज़ार लिया, आपको तीस हज़ार लौटाना पड़ा, तो क्या हो जाएगा उसमें घाटा हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप कर्ज में हैं, आपने किसी से कर्जा ले लिया, तो आपको घाटे जैसा अप्रिय अनुभव सहना पड़ेगा, ठीक है। इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर लेंगे। उसके बाद देखिए हमारा अगला मीनिंग है एंड इनडेलिबल, ठीक है। इनडेलिबल मतलब होता है स्थायी या फिर unable to be removed, okay.
इसको देखिए हम लोग एक ट्रिक से याद करेंगे कि इन, यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है इन, उसके बाद डेल एक वर्ड आ रहा है, डेल मतलब इसको हम लोग डेल मतलब डिलीट से याद कर लेंगे, ठीक है। जैसे शॉर्ट में लिखते हैं ना डिलीट को हम डेल लिखते हैं। उसके बाद एबल, ठीक है, एबल। अब देखिए क्या है इसमें, अगर आपकी जो आपका जो फ़ोन है, ठीक है, अगर उसमें कुछ भी इन डिलीट एबल, अगर उसमें कुछ भी डिलीट होने योग्य नहीं है, ठीक है, अगर उसमें कोई भी एक गेम है या फिर कुछ भी एक पार्टिकुलर चीज़ है जो क्या होती है, जो, जो डिलीट करने के योग्य नहीं होती, आप उसको बार बार डिलीट करते हैं लेकिन वो डिलीट नहीं होता है, तो इसका मतलब क्या है, वो आपके फ़ोन में स्थायी रूप से है, वो डिलीट नहीं होगा, ठीक है। तो इन डिल डिलीट एबल, ठीक है, अगर कुछ भी डिलीट करने योग्य नहीं है आपके फ़ोन में, वो डिलीट नहीं होता है, तो उसका मतलब वो स्थायी रूप से वो आपके फ़ोन से नहीं जाएगा, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए इंडिजेंस, इसका मतलब होता है गरीब, गरीबी, ठीक है, या फिर पॉवर्टी। तो अब देखिए इसको हम लोग कैसे याद करेंगे ट्रिक से, तो यहाँ पे एक देखिए एक वर्ड आ रहा है इंडी, इंडी को हम लोग रिलेट कर लेंगे इंडियन या फिर इंडिया से, ठीक है। इसको देखिए हम लोग रिलेट कर लेंगे इंडियन से, इंडियन, और उसके बाद प्लस एक वर्ड आ रहा है यहाँ पे जेंट्स, ठीक है, तो जेंट्स को हम लोग जेंट्स से ही रिलेट कर लेंगे, जेंट्स मतलब पुरुष, ठीक है। अब देखो इसको हम लोग ऐसे याद करेंगे कि इंडिया में देखिए क्या हुआ, कितनी बार लूटपाट हुई ना, पहले अंग्रेज आए उन्होंने हमारे देश को बहुत लूटा, फिर बहुत सारे शासक आए उन्होंने क्या किया, मोहम्मद मतलब बहुत सारे मुस्लिम्स भी आए जिन्होंने क्या किया, बहुत लूटपाट मचाई। तो इतना भारत को इतना लूटने के बाद जो इंडियन जेंट्स हो गए हैं, जो भारत के जेंट्स हो गए हैं, वो क्या हो गए, उनके पास बहुत ज़्यादा गरीबी आ गई, ठीक है। इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर लेंगे, ओके। उसके बाद देखिए अगला मीनिंग है हमारा, यहाँ पे अगला मीनिंग है इंडूसीमेंट, ठीक है। तो इसका मतलब होता है प्रलोभन देना, act done to persuade someone और समथिंग, ठीक है, मतलब किसी को कुछ प्रलोभन देना मतलब लालच देना, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है इंदु, एक वर्ड आ रहा है सीमेंट, तो, तो इसको हम लोग ना इंदु और सीमेंट से याद कर लेंगे, ठीक है। अब समझिए आप, एक गर्ल होती है इंदु नाम की, एक लड़की है जिसका नाम है इंदु, और उसके पास एक सीमेंट का मतलब वो सीमेंट का एक बिजनेस करती है, ठीक है, सीमेंट का कुछ बिजनेस करती है, जो भी उसके पास सीमेंट के फैक्ट्री हो जो भी हो, ठीक है। तो क्या करती है, अब उसका जब सीमेंट नहीं अच्छे से बिक नहीं रहा तो वो क्या करती है, अपने सीमेंट पे कुछ प्रलोभन देती है, सबको कुछ लालच देती है कि हाँ आप अब एक बोरी सीमेंट लेंगे तो आपके उसके साथ में आपको हम इतने रुपए की छूट देंगे या फिर ये गिफ्ट देंगे फ्री में। तो वो क्या करती है, अपने इंदू सीमेंट को बेचने के लिए लोगों को प्रलोभन देती है, ठीक है। इसको इस टाइप से हम लोग याद कर लेंगे। उसके बाद देखिए हमारा अगला मीनिंग यहाँ पे है, यहाँ पे अगला मीनिंग है इंडल्स, ठीक है। इंडल्स मतलब होता है आसक्त होना, ओके, या फिर allow one self something invaluable, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इसको हम लोग कैसे याद करेंगे, इसमें एक वर्ड इसमें भी आ रहा है इंदु, ठीक है। अब इंदु, उसके बाद एक वर्ड आ रहा है लगी, ठीक है, लगी। अब लगी को हम लगी से याद करेंगे, लगी, ठीक है, ये हिंदी वाला लगी, ठीक है। अब इंदु आसक्त मतलब होता है कि किसी से बहुत ज़्यादा अटैचमेंट होना, ठीक है, किसी से प्रेम होना, इस टाइप से हम लोग इसे याद करेंगे, ठीक है। तो अब इंदु क्या करती है, इंदु पूरा टाइम फ़ोन से लगी रहती है, ठीक है, इंदु पूरा टाइम फ़ोन पे लगी रहती है क्योंकि वो किसी, किसी से बहुत ज़्यादा अटैच्ड है, ठीक है, किसी से बहुत ज़्यादा अटैच्ड है, इसलिए वो पूरा दिन क्या करती है, फ़ोन में लगी रहती है। कौन लगा रहता है, इंदु लगी रहती है, ठीक है। तो इंडल्स को हम लोग ऐसे याद कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला मीनिंग है हमारा इनहिबिटेशन, ठीक है। इनहिबिशन, इनहिबिशन मतलब होता है हिचक, a feeling preventing one from acting naturally, ठीक है। तो इनहिबिशन का मतलब है हिचक, मतलब किसी काम को करने में हिचकिचाहट होना, ओके। तो इसको ना हम लोग ऐसे याद कर लेंगे इनहिबिशन। तो आप इसको दो तीन बार पढ़िएगा, आपको याद हो जाएगा। वैसे पहले से याद होगा क्योंकि ये सिंपल सा मीनिंग है, ये ज़्यादा ही लोग यूज़ करते हैं, ओके। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक अगला मीनिंग है इंसन, वन मिनट, यहाँ पे एक अगला मीनिंग है इंसन। तो इसका मतलब होता है पागल या फिर मेंटली इल, जो मेंटली रूप से इल होता है, जिसका दिमागी संतुलन ठीक नहीं होता, उसे हम बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इंसन में एक वर्ड आ रहा है इंसान, ठीक है, इंसान। तो इसको हम इंसान से रिलेट करके याद कर लेंगे कि क्या होता है, कभी-कभी क्या होता है कि इंसान, का, इंसान जो इंसान अपना मेंटली जो मानसिक संतुलन खो देता है, उसको सब लोग क्या कहने लगते हैं, उसे सब लोग पागल कहने लगते हैं, ठीक है। तो इंसान को हम लोग इंसान से रिलेट कर लेंगे कि जो इंसान अपना मानसिक संतुलन खो देता है उसे सब लोग पागल बोलने लगते हैं, ठीक है। इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर लेंगे। उसके बाद देखिए अगला हमारा मीनिंग है इंस्टिगेट, मतलब होता है उकसाना या फिर to, to urge to do some action. अब देखिए यहाँ पे इंस्टिगेट आ रहा है तो इसको इंस्टिगेट को हम लोग रिलेट कर लेंगे इन्वेस्टिगेट से, ठीक है। इंस्टिगेट इन्वेस्टिगेट एक ही जैसा लग रहा है ना, इसलिए इसको हम लोग इन्वेस्टिगेट से रिलेट कर लेंगे, ठीक है। अब इन्वेस्टिगेट का मतलब क्या होता है, कुछ भी इन्वेस्टिगेट करना, किसी की खोज जांच पड़ताल करना, ठीक है। तो इसको, इसको, देखिए, तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट कर लेंगे कि जब पुलिस, जैसे कि आपके गांव में या फिर कुछ भी हो गया, कोई मर्डर हो गया, कुछ भी हो गया, ठीक है, तो पुलिस आती है इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। जब पुलिस इन्वेस्टिगेशन करने के लिए आती है, सब कहीं जांच पड़ताल हो रही, तो जो चोर होता है ना, वो उसको उकसा रही है कि तुम अगर बता दो, गाँव वालों को वार्निंग दे रही है कि अगर तुम लोग बता दो उसमें से किसने ये क्राइम किया है, नहीं तो फिर मैं अपने तरीके से पता लगा लूँगा, ठीक है। तो वो उकसाती है कि हाँ तुम बता दो, अगर तुम नहीं बताओगे तो फिर तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा, ठीक है। तो इन्वेस्टिगेशन मतलब इसका मतलब होता है खोज करना, और ये पुलिस क्या करती है, खोज करके जो चोर होता है, जो भी क्राइम करता है, उसको उकसाती है कि हाँ तुम बता दो, ठीक है, अपना जुर्म कबूल कर लो, ओके।
हमारा अगला मीनिंग है इंटरलोक्यूटर, ठीक है, इसका मतलब होता है वार्तालाप करने वाला, someone involved in a conversation, ठीक है। अब इसको आप लोग ऐसे ही रिले ऐसे ही याद कर लीजिएगा, इंटरलोक्यूटर, ठीक है, या फिर इंटरलॉक से रिलेट करके याद कर लीजिएगा, ओके। उसके बाद देखिए अगला मीनिंग, यहाँ पे अगला मीनिंग है इंटर इंटरमिटेंट, ठीक है, इसका मतलब होता है रुक रुक के या फिर नॉट हैपिंग रेगुलरली और कॉन्टिन्यूसली, ठीक है। अब देखिए इसको हम लोग कैसे याद करेंगे, एक तो यहाँ पे इंटर वर्ड है, ठीक है, दूसरा मीट मिट वर्ड है, ठीक है, और उसके बाद एक वर्ड है आंट, ठीक है, इंट इंट है तो इसको हम लोग आंट से रिलेट कर लेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे पहला हो गया इंटर, उसके बाद मिट हो गया तो मिट को हम लोग मिट्टी से रिलेट कर लेंगे, मिट्टी मतलब सॉइल, और उसके बाद देखिए एक वर्ड है यहाँ पे आंट, आंट को हम लोग ये वाले आंट से रिलेट कर लेंगे, चींटी वाला आंट, ठीक है। अब देखिए क्या होता है कि एक, एक चींटी होती है वो किसमें, मिट्टी में चली जाती है, ठीक है, मिट्टी इंटर मतलब अंदर जाना, ठीक है, तो क्या होता है मिट्टी के अंदर चली जाती है, और मिट्टी कैसी होती है, गीली होती है, तो वो जो चींटी होती है वो आराम से चल नहीं पाती, ठीक है, वो कैसे चलती है, वो रुक रुक के चलती है, ठीक है, तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट कर लेंगे, इंटर मिट्टी और आंट, ठीक है। तो वो क्या करती है, चींटी अच्छे से चल नहीं पाती, रुक रुक करके चलती है, ओके, तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर लेंगे। उसके बाद देखिए अगला वर्ड, अगला वर्ड है हमारा, उसके बाद अगला वर्ड है हमारा इंटरट्वाइंड, ठीक है, इसका मतलब होता है गुथा हुआ या फिर to be to twisted together, ठीक है। अब देखिए इसको हम लोग कैसे याद करेंगे, इसमें एक वर्ड है इंटर, दूसरा वर्ड है वाइन, ठीक है, वाइन से रिलेट करके हम लोग याद करेंगे। यहाँ पे इंटर, ठीक है, और दूसरा वर्ड है वाइन, वाइन का मतलब शराब वाला वाइन, ओके। आप देखिए इसको एक स्टोरी से रिलेट करते हैं कि एक, एक जो है एक लड़का होता है, उसको शराब पीने का बहुत शौक होता है, मतलब उसको बहुत ही बुरी आदत होती है कि हाँ मुझे शराब पीना है, और उसके पापा को बिल्कुल पसंद नहीं होता, तो घर में क्या करता है, शराब की बॉटल लेके आता है, तो उसके वो सोचता है अब मेरे पापा ना देखें, इसलिए वो डायरेक्टली किचन में जाता है, ठीक है। अब किचन में क्या होता है, उसकी माँ कुछ आटा गूँथ रही होती है, ठीक है, वो उसी में मिक्स कर देता है वाइन को, वाइन को क्या कर देता है, इंटर कर देता है किसमें, आटे में, ठीक है, और कहता है कि अब इसी की रोटी बना देना, इसे पा, पापा को पता भी नहीं चलेगा और मेरे अंदर थोड़ी सी वाइन भी चली जाएगी, ठीक है। तो क्या करता है वो अब अपनी वाइन को किस में इंटर कर देता है, इंटर कर देता है आटे में, ठीक है, और उसी के साथ में क्या हो जाता है, वाइन, वाइन से वो आटा गूँथ जाता है, ठीक है, गुथा हुआ, तो वाइन से गुथा हुआ, ठीक है, तो इंटर वाइन, इंटर वाइन से हम लोग याद कर लेंगे गुथा हुआ, ओके। उसके बाद देखिए अगला मीनिंग हमारा है इंटीमिडेट। इंटीमिडेट का मतलब होता है डराना हुआ या फिर फ्राइटन, ठीक है, डराना हुआ। अब देखिए इसमें एक वर्ड आ रहा है टिमिड, टिमिड का मतलब होता है कायर ना, टिमिड और कायर, टिमिड का मतलब होता है कायर, और एक वर्ड यहाँ पे है एट, तो एट को हम लोग ना एक्ट से रिलेट कर लेंगे, एक्ट, यहाँ पे इन, यहाँ पे इस से रिलेट कर लेंगे, इनको हम इससे रिलेट कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए इसको हम लोग ऐसे रिलेट कर लेंगे कि कुछ फ्रेंड्स थे तो जो उनके क्लास, उनके कॉलेज में क्या हुआ, एक नए बच्चे का एडमिशन हुआ था, ठीक है। तो उसका मजाक बना करके कहते हैं कि इस टिमिड इंसान को हम कोई भी एक्ट करके डरा सकते हैं, ठीक है। वो कहते हैं इस टिमिड इंसान को हम कोई भी एक्ट करके डरा सकते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा डराना हुआ। इंटीमिडेट का मतलब हो जाएगा डराना हुआ, ठीक है, डराया, डराना या फिर डरा हुआ इस टाइप से, ओके। उसके बाद है इंट्रूडर। इंट्रूडर मतलब होता है घुसपैठिया। घुसपैठिया मतलब होता है one who entered a place without permission. आपकी परमिशन के बिना कोई इंटर करे तो उसे बोलते हैं घुसपैठिया, ठीक है। तो इसको देखो हम कैसे याद करेंगे, यहाँ पे है एक इंटर, ठीक है, इंटर और एक वर्ड है रूड, इंटर और एक वर्ड है रूड, ठीक है। रूड का मतलब होता है बहुत ही अभद्र तरह से, ठीक है। तो तो इसको हम लोग याद करेंगे कि अगर आपके घर में कोई आपको बन, बिना बताए जो है इंटर हो जाए, ठीक है, वो भी बहुत रूड तरह से, ठीक है, बहुत ही रूडली आपके घर में कोई इंसान घुस जाए बिना बताए हुए, तो उसे हम क्या बोलेंगे, उसे हम घुसपैठिया बोलेंगे, ठीक है, कि बिना परमिशन के अंदर घुस जाए, घुसपैठिया, ठीक है। उसके बाद हमारा अगला वर्ड है आयरनी। इसका मतलब होता है विडम्बना, meaning opposite but in a sarcastic manner, ठीक है, मतलब व्यंग टाइप का इसका मतलब होता है, ठीक है। क्या हो जाए कोई आ, मतलब व्यंग में कोई काम किया जाए, ठीक है, इस टाइप से हो जाएगा। उसके बाद देखिए, ये देखिए आयरनी को हम लोग ऐसे ही याद कर लेंगे, आयरनी मतलब विडम्बना, ठीक है, या तो फिर आयरन से रिलेट करके आप लोग इसे याद कर सकते हैं। उसके बाद देखिए अगला मीनिंग है यहाँ पे हमारा इरोवेकेबल, ठीक है, इसका मतलब होता है जो बदला ना जा सके या फिर इम्पॉसिबल टू चेंज, जिसको चेंज करना बहुत ही इम्पॉसिबल होगा। तो यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है एरी, तो इसको हम लोग अरे से रिलेट कर लेंगे, और उसके बाद वो एक वर्ड आ रहा है, ठीक है, तो इसको हम वो से रिलेट कर लेंगे, वो हिंदी वाला। और उसके बाद एक वर्ड आ रहा है केबल, ठीक है, एक वर्ड आ रहा है कैबल, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे याद करेंगे कि अरे वो कैबल, ठीक है। तो आप देखिए क्या होता है कि एक, एक लोगों का घर होता है तो उनके घर पे एक केबल लगा रहता है, जो केबल लगा रहता है, केबल क्या मोटे वाले जो वायर होते हैं वो, वो लगा रहता है, वो पड़ोसी की छत से होकर के जाता है, तो उनको बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो वो आके अपने पड़ोसी से कहते हैं कि अरे वो केबल आप हटा लीजिए, ठीक है। तो लेकिन उनके जो पड़ोसी होते हैं वो कहते हैं अरे वो केबल बदला नहीं जा सकता, ठीक है, अगर बदलन, बदलने वाला होता तो हम उसे चेंज कर सकते हैं, कर सकते थे, लेकिन उसको हम और कहीं से नहीं ले जा सकते। तो क्या कहते हैं, अरे वो केबल बदला नहीं जा सकता, ठीक है, मतलब वो बदलने योग्य नहीं है। इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद अगला वर्ड है हमारा आइसोलेट। इसका मतलब होता है अलग थलग करना या फिर अलोन करना किसी को, ठीक, ठीक है। तो इसमें एक वर्ड आ रहा आई, उसके बाद आ रहा सो, उसके बाद आ रहा लेट, ठीक है।
अब देखिए इसको हम ऐसे रिलेट करके याद करेंगे कि बच्चा अपनी क्लास में आता है दौड़ते भागते और कहता है कि मैम आई सो लेट, मैं बहुत लेट हो गया। तो उसकी मैम कहती है अच्छा बेटा लेट हो गया, तुम्हारा तो रोज़ का यही काम है, तो ऐसा करो बाहर निकल लो गेट के बाहर और क्लास के बाहर जाके खड़े हो जाओ, अलग खड़े हो जाओ, ठीक है। तो उसको क्या करती है, लोनली बाहर खड़ा कर देती है, क्लास के बाहर निकाल देती है, ठीक है। तो उसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर लेंगे। उसके बाद है जैक, जैक मतलब होता है उठाना, to, to raise something increase the price, ठीक है। तो जैक को हम लोग याद कर लेंगे, आपने पोएम पढ़ी होगी ना, Jack and Jill went up the hill, तो उसी से याद कर लीजिएगा, जैक मतलब होता है उठाना, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे हमारा अगला मीनिंग है जैम्बोरी, इसका मतलब होता है जमावाड़ा खुशी के लिए, ठीक है, large gathering to have fun, ठीक है। अब यहाँ पे जैम, जैम को हम लोग रिलेट करेंगे जाम से, ठीक है, जाम या फिर जमा होना, जमा से रिलेट कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे बो, बोरी वर्ड को हम लोग होरी से रिलेट कर लेंगे, हो रही, ठीक है, हो रही, ठीक है। अब इसमें देखिए इसको हम लोग ऐसे रिलेट कर लेंगे कि जमा हो रही, एक छोटी सी बच्ची है उसके घर में बहुत से लोग जमा हो रहे हैं, ठीक है, जमा हो रही, उनके वहाँ बहुत भीड़ जमा हो रही, क्यों जमा हो रही, उसका बर्थडे है आज, तो उसके उस बर्थडे, बर्थडे में खुशी मनाने के लिए उसके वहाँ बहुत सारे लोग जमा हो रही, ठीक है। तो उसको हम लोग जम, जम, जम्बोरी को हम लोग जमा हो रही से याद कर लेंगे, मतलब खुशी मनाने के लिए उस बच्ची का बर्थडे मनाने के लिए सब लोग उसके घर में जमा हो रहे हैं, ठीक है। उसके बाद है जियो पर डे, तो इसका मतलब होता है खतरे में या फिर इन डेंजर, ठीक है। अब देखो इसको हम लोग ऐसे याद कर लेंगे जियो, जियो जो जियो की कंपनी है ना उससे रिलेट करके याद कर लेंगे, Jio per day, per day, per day को हम लोग याद कर लेंगे, पर डे मतलब प्रतिदिन वाला पर डे, ठीक है। तो जियो क्या हो रहा है, जियो पर डे मतलब दिन मतलब प्र, दिन प्रतिदिन क्या हो रहा है, दूसरी कंपनियों के लिए खतरा बनता जा रहा है, ठीक है। क्योंकि जियो इतनी अच्छ-, इतने, इतने अच्छे से मतलब सक्सेस हो रहा है कि आजकल सबके पास जियो की ही सिम रहती है, ठीक है। तो और जो दूसरी कंपनियाँ हैं वो उनके लिए जियो डे पर डे क्या हो रहा है, खतरा हो बनते जा रहा है, ठीक है। तो उसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर लेंगे। उसके बाद है जिटरी, ठीक है, इसका मतलब होता है परेशान या फिर घबराया हुआ या फिर नर्वस होना, ठीक है। तो अब तो देखिए इसको, इसमें एक वर्ड आ रहा है जेट, तो इसको हम लोग जीतू से रिलेट कर लेंगे। जीतू किसी का नॉर्मली नाम होता है जीतू, और उसके बाद रे एक वर्ड आ रहा है तो रे को हम रेस से रिलेट कर लेंगे। रेस मतलब किसी रेस में पार्टिसिपेट करना, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे याद कर लेंगे कि जे एक जीतू नाम का लड़का है वो क्या करता है, किसी रेस में पार्टिसिपेट करता है। अब वो पार्टिसिपेट कर तो लेता है लेकिन वो अंदर ही अंदर बहुत ही नर्वस होता है, बहुत परेशान, बहुत ही घबराया हुआ होता है कि अगर मैं नहीं जीता तो लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे याद कर लेंगे, जटरी मतलब जीतू रेस में क्या करता है, पार्टिसिपेट कर लेता है, लेकिन वो कहता है अगर मैं नहीं जीता तो लोग क्या करेंगे, मेरा मजाक बनाएंगे, ठीक है। उसके बाद देखो जोवियल, जोवियल मतलब होता है हंसमुख या फिर गुड नेचर्ड, ठीक है। तो जोवियल को हम लोग जॉय से याद कर लेंगे कि जॉय और उसके बाद एक वर्ड है अल, तो अल को हम लोग ऑल से याद कर लेंगे, ऑल, ठीक है, जॉय ऑल, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट कर लेंगे कि देखिए जब भगवान रामचंद्र का राज्य था तो क्या होता था, तो उनके राज्य में सब लोग ऑल, ऑल लोग मतलब जितने भी ऑल वहाँ पे जो भी रहते थे सब कैसे रहते थे, सब बहुत ही आनंदित रहते थे, जॉय में रहते थे, ठीक है। तो उस समय की जो भी उनके राज्य के लोग थे कैसे थे, हंसमुख थे, सारे हंसमुख थे, मतलब गुड नेचर्ड के थे कि सब बहुत ही ज़्यादा हैप्पी रहते थे, खुश रहते थे, ठीक है। उसके बाद देखिए हमारा अगला मीनिंग है यहाँ पे जुबिलेशन, ठीक है। इसका मतलब होता है जश्न, जश्न मनाना, ठीक है, किसी चीज़ का। तो देखिए इसको हम लोग जुबली से याद कर सकते हैं, जुबली मतलब गोल्डन जुबली, जैसे कि जुबली मतलब जयंती भी होता है, ठीक है, जुबली। तो देखिए क्या होता है, जैसे कि कोई जयंती आती है, जैसे गांधी जयंती या फिर कोई भी जो बड़े-बड़े नेता लोग होते हैं उनकी कोई जयंती आती है तो हम लोग क्या करते हैं, उनको बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। स्कूल कॉलेज में देखिए उनकी फ़ोटो रखते हैं, उसकी पूजा होती है, फिर ना सबको सब पार्टी वार्टी दी जाती है, मतलब सब में समोसे लड्डू इस टाइप से बांटा जाता है। तो जुबली को हम लोग क्या करते हैं, बहुत ही जश्न मतलब अच्छे से मनाते हैं। तो इसको हम लोग याद कर लेंगे जुबलेशन को जुबली से रिलेट करके, ओके। उसके बाद देखिए हमारा लास्ट यहाँ पे आज का मीनिंग है जंक्चर, ठीक है। इसका मतलब होता है जोड़ या फिर ज्वाइनिंग पॉइंट, ठीक है। अब देखिए जो जंक्चर है इसको हम लोग याद कर लेंगे, इसको हम लोग जंक्शन से याद कर लेंगे, ठीक है। जैसे कि रेलवे जंक्शन होता है ना, तो जंक्शन का काम क्या होता है, जंक्शन का काम होता है जोड़ना, ठीक है। जैसे कि एक शहर से दूसरे शहर को जोड़ना, इस टाइप से। तो इसको हम लोग जंक्चर को हम लोग जंक्शन से रिलेट करके याद कर लेंगे, ओके। तो I hope आज को, आज के थर्टी मीनिंग्स आपको बहुत ही ईजिली बहुत ही अच्छे से याद हो गए होंगे। तो चलिए फटाफट से हम लोग एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारा फर्स्ट मीनिंग था आज का इम्प्यूनिटी, ठीक है। इसका मतलब होता है दंड रहित, ठीक है, किसी को दंड से बचाने के लिए। तो यहाँ पे हमने याद किया था इंपॉर्टेंट प्लस यूनिटी, अगर आपको दंड से बचना है तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप यूनिटी में रहिए, ठीक है। उसके बाद हमने याद किया था इनकैरिनेट, ठीक, ठीक है, तो इसका मतलब होता है मानव रूप में। तो हमने याद किया था इस कारण से, मतलब रावण, रावण बहुत ही आतंक मचा रहा था, तो इस कारण से भगवान श्री विष्णु को क्या करना पड़ा, मानव रूप में यहाँ पे आना पड़ा, ठीक है। उसके बाद अगला मीनिंग था हमारा इंसिसेंट, इसका मतलब होता है लगातार। तो इसको हमने याद किया था, इसको हमने याद किया था कि इसको हमने याद किया था इन सीजन, इन सेशन, ठीक है, कि आपको जो सत्र होता है अगर आप उसे लगातार पढ़ेंगे, ठीक है, मतलब लगातार पढ़ेंगे तो आप क्या करेंगे, एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाएंगे या फिर अच्छे से आप सक्सेस हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए हमारा अगला मीनिंग था इन सीजन, तो इसको हमने याद किया था कि इन सीजर से, ठीक है, कि अगर हमें चीरा लगाना तो हमें क्या चाहिए, हमें सीजर्स चाहिए होगी, ठीक है, सीजर से चीरा लगता है। उसके बाद अगला मीनिंग था हमारा इन कॉन्ग्रेस, तो इसको हमने याद किया था कि इस मतलब कांग्रेस से याद किया था, कांग्रेस पार्टी से, कि कांग्रेस पार्टी में कोई बेमेल पर्सन होगा जिसके कारण क्या होता है उनकी पार्टी दिन पर दिन नीचे जा रही है, ठीक है। तो इसको हमने ऐसे याद कर लिया था। उसके बाद देखिए इन कम इनकम बेंट, तो इनकम बेंट को हमने इनकम और बेंट से याद किया था कि इनकम मतलब क्या होता है, आपकी जो आय होती है, बेंट मतलब होता है रुझान। अगर आपको आपकी आय से, आपकी सैलरी से बहुत ज़्यादा रुझान है तो आपके लिए आवश्यक है कि आप, आप जो है अपनी ड्यूटी को ईमानदारी से निभाएं। ओके, उसके बाद देखिए इनकर, इनकर को हमने याद की, इसका मतलब होता है कुछ अप्रिय अनुभव जैसे कि, अ, घाटा, ठीक है, तो इसको हमने याद किया था इन कर्ज। अगर आप कर्ज में हैं तो क्या करेंगे आप, अगर कर्ज में हैं, आपने कहीं से कर्ज लिया है तो अगर जब आप उसके रुपए चुकाएंगे तो उसमें साथ में इंटरेस्ट लगेगा, तो आपके रुपए क्या होंगे, मतलब घट जाएंगे, ठीक है, म-, मतलब आप घाटे में चले जाएंगे। जैसे आपने पच्चीस हज़ार लिए तो आपको उसे तीस हज़ार रुपये लौटाने होंगे, ठीक है। तो उसके बाद देखिए अगला मीनिंग हमारा था इनडेलिबल, तो इसका मतलब होता है स्थायी, इसको हमने याद किया था इन डिलीट एबल, ठीक है। अगर आपके फ़ोन में कोई भी चीज़ है जो क्या हो रही है, जो डिलीट करने में एबल ना हो, ठीक है, डिलीट में, डिलीट होने में एबल ना हो, उसका मतलब क्या होता है, उसका मतलब होता है वो स्थायी है आपके फ़ोन में, वो फ़ोन से आपके नहीं जाने वाली। ओके, उसके बाद देखिए, उसके बाद हमारा अगला मीनिंग था यहाँ पे एंडीजेंस, तो इसका मतलब होता है गरीबी या फिर पोवर्टी। तो एंडीजेंस मतलब इसको हमने याद किया था इंडिया के जेंट्स, जो इंडिया के जेंट्स हैं वो क्या हो, उनके पास क्या हो रही है, गरीबी मतलब आ गई है, बहुत सारी गरीबी आ गई है। क्यों आ गई है, क्योंकि अंग्रेजों ने हमारे देश को क्या किया, बहुत ज़्यादा लूटपाट किया है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला मीनिंग था हमारा इंदू सीमेंट, ठीक है, तो इसको हमने याद किया था इंदू एक लड़की होती है जिसके पास सीमेंट की कोई फैक्ट्री होती है, तो उसकी सीमेंट जब सही से नहीं बिकती तो वो लोगों को प्रलोभन देती है कि हमारी सीमेंट खरीदो तो हम आपको कुछ भी इसके साथ में पुरस्कार देंगे, ठीक है, कुछ गिफ्ट देंगे इसके साथ में, इस टाइप से। उसके बाद है, उसके बाद देखिए हमारा अगला मीनिंग है इंडल्स। इंडल्स का मतलब होता है आसक्त होना या फिर allow one self something enjoyable, ठीक है। अब यहाँ पे एक इंदू नाम की लड़की होती है जो लगी रहती है, कहाँ लगी रहती है, दिन भर फ़ोन पे लगी रहती है, क्योंकि वो किसी के साथ बहुत ज़्यादा अटैच्ड है, ठीक है, इस टाइप से हमने इसको याद किया था। उसके बाद है इम्बी इम उसके बाद है इनहिबिशन, तो इसको हमने याद, इसका मतलब होता है हिचक, तो इसको हमने ऐसे याद कर लिया था, इनहिबिशन मतलब होता है हिचक, ठीक है। उसके बाद देखिए इंसान, इंसान का मतलब होता है पागल, तो हमने इसको इंसान से रिलेट करके याद किया था कि अगर कोई इंसान अपना मानसिक संतुलन खो देगा तो लोग उसे क्या बोलेंगे, लोग उसे पागल बोलेंगे। ओके, उसके बाद देखिए इंस्टिगेट, इसको, इसका मतलब होता है उकसाना, तो इसको हमने इन्वेस्टिगेट से याद किया था, इन-, इन्वेस्टिगेशन कि अगर पुलिस आती है तो वो लोगों को क्या करती है, उकसाती है कि तुम अपना जुल्म, जुल्म अपना कबूल कर लो, ठीक है, उकसाती है उसको कि अपना जुल्म कबूल कर लो, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला मीनिंग हमारा था इंटरलोक्यूटर, ठीक है, इसका मतलब होता है वार्तालाप करना, तो इसको हमने इंटरलॉक से याद किया था, ठीक है। इंटरवाइन, ठीक है, तो इंटरवाइन को हमने याद किया था कि वो एक पर्सन होता है, वो अपने पापा के डर से क्या करता है, जो उसकी मम-, उसकी मम्मी आटा गूंथ रही होती है उसमें, अ, वाइन को क्या करता है, उसमें इंटर्ट कर देता है, ठीक है, वाइन को उसी में मिला देता है, ठीक है, तो वो आटे के साथ में वाइन भी गुथ जाती है। ओके, उसके बाद हमने याद किया था, अगला मीनिंग हमारा था इंटीमिडेट, मतलब होता है डराना, तो इसको हमने ऐसे याद किया था कि इस टिमिड, ठीक है, इस टिमिड इंसान को वो बच्चे क्या कहते हैं, मतलब लड़के कहते हैं इस टिमिड इंसान को हम कोई भी एक्ट करके डरा सकते हैं क्योंकि बहुत ही कायर है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला हमारा मीनिंग था इंट्रूडर, इसका मतलब होता है घुसपैठिया। अगर आप कहीं भी इंटर कर जाते हैं, बहुत ही रूडली कहीं भी इंटर कर जाते हैं, आप किसी से नहीं बताते हैं, तो आप क्या कहलाएंगे, आप घुसपैठिया कहलाएंगे कि हाँ आपको ऐसे नहीं करना चाहिए था, ठीक है। उसके बाद आयरनी, आयरनी का मतलब होता है विडम्बना, इसको हम लोग आयरन से रिलेट कर लेंगे। उसके बाद देखिए एरीवोकेबल, ठीक है, इसका मतलब होता है जो बदला ना जा सके, इसको हमने याद किया था अरे वो केबल, वो आंटी क्या कहती है, अरे वो केबल बदल नहीं सकते हैं हम लोग, नहीं तो बदल देते ना, तो इसको हम लोग ऐसे याद कर लेंगे। उसके बाद आइसोलेट, तो वो बच्चा जब स्कूल आता है तो कहता है कि मैम आइसोलेट, मैं बहुत लेट हो गया हो गया हूँ, तो मम उसकी मैम कहती है अच्छा बेटा अगर बहुत लेट हो गए हो तो जाओ आप क्लास के बाहर खड़े हो जाओ क्योंकि यहाँ पे क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं, ओके। उसको उसके बाद जैक है, जैक मतलब उठाना होता है, तो उसको हमने जैक एंड जिल वाले पोएम से याद किया था। उसके बाद देखिए अगला हमारा मीनिंग है जैम्बोरी, तो जैम्बोरी मतलब होता है जमावाड़ा, इसको हमने याद किया था जाम होरी, ठीक है। एक बच्ची है उसके घर में उसके बर्थडे पार्टी के लिए बहुत सारी भीड़ जमा हो रही है, ठीक है, जमा हो रही है, तो उसकी खुशियाँ मनाने के लिए बर्थडे की, ठीक है। उसके बाद है जियो पर डे, तो इसको हमने याद किया था, इसका मतलब होता है खतरे में, तो हमने इसको याद किया था कि जियो जो है, जियो कंपनी जो है पर डे, डे पर डे वो क्या हो रही है, बढ़ती जा रही है, तो और जो दूसरी कंपनियां हैं वो सब खतरे में आती जा रही हैं कि उनकी जो है इनकम कम होती जा रही है, ठीक है। उसके बाद जेटरी, जेटरी को हमने, जिटरी, जिटरी को हमने याद किया था परेशान या घबराया हुआ, और इसको हमने याद किया था कि जीतू रेस में, जीतू रेस में पार्टिसिपेट कर लेता है, लेकिन वो बहुत ही नर्वस होता है कि मैं नहीं जीता तो क्या होगा, सब लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे, ठीक है। उसके बाद है जोवियल, जोवियल का मतलब होता है हंसमुख या फिर गुड नेचर, ठीक है। तो इसको हमने याद किया था जॉय ऑल, ठीक है। जब लोग, जब सब लोग जॉय करते हैं, सब लोग खुश रहते हैं, हैप्पी रहते हैं, आनंदित रहते हैं, तो क्या हम लोग उनको बोलेंगे, गुड नेचर्ड बोलेंगे, ठीक है। उसके बाद जो जुबिलेशन, जुबिलेशन का मतलब होता है जश्न करना, ठीक है, जश्न मनाना, तो इसको हमने याद किया था जुबली से याद किया था कि जुबली मतलब होता है जयंती। जब किसी ग्रेट लीडर की जयंती होती है तो सब लोग क्या करते हैं, सब लोग उसे बहुत ही खुशी खुशी जश्न के रूप में मनाते हैं, ठीक है। तो आई होप आज आप लोगों को थर्टी के थर्टी वर्ड्स बहुत ही आसानी से याद हो गए होंगे। तो प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.